हमारा है। इसमें हम लोग आज देखेंगे कि डे वन में हमने क्या देखा था, डे टू में क्या देखना है। तो डे वन में हम लोग ने देखा था कि हम लोग यहाँ तक आ गए थे फ्रैक्शनल नंबर तक। आइए, मतलब नेचुरल नंबर क्या है, होल नंबर क्या है, इंटीजर्स क्या है, rational number क्या है। इसके बाद हम लोग जो चर्चा किए थे रेशनल और फ्रैक्शनल नंबर में अंतर, और फिर यहाँ पर फ्रैक्शनल पार्ट जो होता है कहाँ से कहाँ तक होता है, इसके आज हम लोग फिर आगे बात करेंगे। फिर हम लोग ने यहाँ पर सिखाया था क्लोजर प्रॉपर्टी, आज हम लोग को सीखना है एसोसिएटिव। एसोसिएटिव का मतलब होता है एसोसिएशन की भावना। अगर यहाँ पर तीन ऑपरेशन है ए बी सी, तो A asterisk B whole asterisk C equal A asterisk B asterisk C, यह इसका बेसिक डेफिनेशन होता है। लेकिन आप पहचानेंगे कैसे कि कौन एसोसिएटिव है कौन नहीं है? तो इसका सिंपल है कि अगर A asterisk B is equal to A plus B है, यानी एस्ट्रिक मींस प्लस है, एस्ट्रिक मींस, तो coefficient of A equal coefficient of B, कोई दिक्कत? क्लियर है? दूसरा A asterisk B is equal to two A B है, यानी कांस्टेंट टर्म अलाउ नहीं है, कांस्टेंट टर्म अलाउ यानी यहाँ पर प्लस सी नहीं है, प्लस सी तब एसोसिएटिव होगा। क्या होगा? आइए हम लोग चेक करना है कि कौन एसोसिएटिव है कौन एसोसिएटिव नहीं है, इसकी हम लोग चेक करें। कोई दिक्कत? लेकिन आपका जो ऑपरेशन पढ़ना है A asterisk B is equal to A plus B, coefficient of A coefficient of B बराबर है, यानी एसोसिएटिव है। दूसरा यहाँ पर A asterisk B is equal to A B associative है। तीसरा आपको जो चेक करना है कि A asterisk B is equal to two A plus B क्या एसोसिएटिव है? बोलो। एस्ट्रिक मतलब क्या है? प्लस, और कोफिशिएंट ऑफ ए कितना है? टू, और कोफिशिएंट ऑफ बी कितना है? वन, एसोसिएटिव नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया?
अब यहाँ पर A asterisk B is equal to five A B तो है, लेकिन यही A asterisk B is equal to A B plus three, A B plus, तो यहाँ पर ये कांस्टेंट टर्म है और कांस्टेंट टर्म रहेगा तो ये एसोसिएटिव नहीं होगा। कोई दिक्कत? यानी अगर हम बात करें rational number के लिए तो rational number के लिए एसोसिएटिव एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के लिए होता है। किसके किसके लिए होता है जल्दी बताओ? एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के लिए होता है। अब हम बात करेंगे, अगला चेक करना है कम्यूटेटिव। क्या करना है? यानी यहाँ पर A asterisk B, A asterisk B is equal to B asterisk A, यह आपका कम्यूटेटिव है। क्या है? मैंने ए एस्ट्रिक बी बराबर बी एस्ट्रिक ए, आपका ये कम्यूटेटिव है। कोई दिक्कत? यानी आप बताओ कि टू बाई थ्री और थ्री बाई फोर और यहाँ पर थ्री बाई फोर और टू बाई थ्री, बात दोनों सेम लिखा हुआ है कि नहीं? बोलो। यानी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या है, यह आपका क्लियर हो गया। कोई दिक्कत? यहाँ पर फाइव बाई सिक्स है और ये सेवन बाई एट है, यहाँ सेवन बाई एट, यहाँ फाइव बाई सिक्स। बोलो एसोसिएटिव है कि नहीं? बोलो। सॉरी, कम्यूटेटिव, सीट इंटरचेंज है, ये वाला यहाँ चला गया, ये वाला, तो इसको कौन सा रूल बोलते हैं बोलो? कम्यूटेटिव। कौन सा बोलते हैं? अब हम बात करेंगे आइडेंटिटी का। किसकी बात करेंगे? यानी ए एस्ट्रिक ई बराबर ई एस्ट्रिक ए बराबर ए, यह आपका आइडेंटिटी है। क्या है? आइडेंटिटी। क्या है? अब बात समझ में आया? कोई दिक्कत? और आइडेंटिटी होता है दो टाइप का। कितने टाइप का? एडिटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। एडिटिव आइडेंटिटी जो है ए प्लस जीरो बराबर जीरो प्लस ए बराबर ए, और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होता है A into one, one into A बराबर ए। यानी दो टाइप का आइडेंटिटी होता है, एक मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी और दूसरा एडिटिव आइडेंटिटी। कोई दिक्कत करने आ गया?
क्लियर है? यहां पर five plus zero, zero plus five बराबर क्या? फाइव। यहां पर five into one, one into five बराबर फाइव। करने आए कि नहीं आए? आ गया। यह बात तुम्हारा क्लियर हो, कोई दिक्कत? अब हम बात करेंगे आइडेंटिटी भी हो गया, तब इनवर्स की बात करेंगे। क्या की बात करेंगे? इनवर्स का मतलब होता है कि आप और उनमें ऑपरेशन हो तो ऑपरेशन होने से आइडेंटिटी आ जाए। क्या आ जाए? आइडेंटिटी आ जाए। क्या आ जाए? यानी अगर हम पांच आइडेंटिटी एलिमेंट, एक जीरो हुआ, दूसरा क्या हुआ? वन। यानी एडिटिव के केस में जीरो, मल्टीप्लिकेटिव के केस में वन। यानी हम फाइव का इनवर्स पूछेंगे, क्या हो जाएगा? माइनस फाइव। माइनस सिक्स का इनवर्स, माइनस थ्री का इनवर्स, थ्री का इनवर्स, सेवन का करने आ गया। अगर हम मल्टीप्लिकेटिव की बात करेंगे तो फाइव का वन बाई फाइव, सिक्स का one by six, one by six का सिक्स, सेवन का वन बाई सेवन, एट का one by eight, one by nine का नाइन। बोलो यस या नो? करने आया कि नहीं आया? ये करने आ गया अच्छे ढंग से। अब एक है डिस्ट्रीब्यूटिव, माने डिस्ट्रीब्यूट करना। क्या करना? यानी यहां पर A multiply B plus C है, तो यहां पर हम कहेंगे मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन एडिशन में है, तो यह हो जाएगा A B plus A C, और यही A asterisk B minus C है तो A B minus A C. बोलो इसको हम डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ कहते हैं। कौन सा लॉ कहते हैं? यानी इतने अगर आप जानते हैं तो आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा, कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। करने आ गया क्या? बोलो यस या नो? तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप बने रहें।